मैं दोषी हूँ। हेमा मालिनी और dharmendra के इस मूवी सीन को लिखने पर जावेद अख्तर को हुआ अफसोस। शोले और दीवार जैसी कई सफल फिल्मों की कहानी लेखक जावेद अख्तर की कलम से निकली हैं, जिनमें सलमान खान के पिता सलीम खान ने भी अहम योगदान दिया। अपने करियर में जावेद ने कई शानदार मूवीज और गानों को भी लिखा है। इस बीच dharmendra और hema malini की एक ब्लॉकबस्टर मूवी को लेकर उन्होंने ऐसा खुलासा किया है जिसे जानकर आपको हैरानी होगी। अपने बेबाक अंदाज को लेकर जावेद अख्तर काफ़ी मशहूर हैं। किसी भी मुद्दे पर अपनी दो टूक राय रखने से जावेद पीछे नहीं हटते हैं, फिर चाहे वो मसला उनके फेवर में हो या खिलाफ। हाल ही में जावेद अख्तर ने मोजो स्टोरीज को दिए एक इंटरव्यू में seeta aur geeta film से जुड़ा किस्सा शेयर किया है और कहा है, मैंने अब तक अपने करियर में कोई भी ऐसी फिल्म या गाना नहीं लिखा है जिसे लिखने के बाद मुझे अफसोस हुआ, लेकिन seeta aur geeta movie में एक ऐसा सीन रहा जिसको शायद मैं आज के दौर में नहीं लिखता। फिल्म में dharmendra और hema malini के बीच एक सीन दिखाया गया है जब राका dharmendra गीता hema malini के घर जाता है और खाना खाता है। इसके बाद वह मौसी से पूछता है कि खाना किसने बनाया है, तो वह बताती हैं कि गीता ने बनाया है। इसके बाद राका के अंदर गीता के लिए अलग भावना जागने लगती है, लेकिन इससे पहले वह गीता का कोई सम्मान नहीं करता है। लेकिन आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं, पुरुष महिला की कदर तभी करता है जब वह कोई घरेलू भूमिकाएं निभाए। मुझे लगता है कि इस सीन का उद्देश्य बहुत गलत था और मैं इसके लिए खुद को दोषी मानता है। बता दें कि फिल्म निर्देशक रमेश सिप्पी की seeta aur geeta movie को साल 1972 में रिलीज किया गया था। ये फिल्म उस साल की सबसे सफल फिल्मों में शुमार हुई थी। बतौर अभिनेत्री hema malini के करियर के लिए ये मूवी एक मील का पत्थर साबित हुई।